अध्याय चार मैं ये कहता हूँ कि वारिस जब तक बालक है यद्धिपी सब वस्तूं का स्वामी है तो भी उसमें और दास में कुछ भेद नहीं परंतु पिता के ठहराय हुए समय तक रक्षक्कूं और भंडारियों के वश में रहता है वैसे ही हम भी जब बालक थे तो संसार की आदी शिक्षा के वश में होकर दास बने हुए थे परंतु जब समय पूरा हुआ तो परमेश्वर ने अपने पुत्र को भेजा जो स्त्री से जन्मा और व्यवस्था के आधीन उत्तपन हुआ ताकि व्यवस्था के आधीनों को मोल लेकर छुडा ले और हमको लेपालक होने का पद मिले और तुम जो पुत्र हो इसलिए परमेश्वर ने अपने पुत्र के आत्मा को जो हे अब्बा हे पिता कहकर पुकारता है हमारे हिर्दय में भेजा है इसलिए तु अब दास नहीं परन तु पुत्र है और जब पुत्र हुआ तो परमेश्वर के द्वारा वारिस भी हुआ भला तब तो तुम परमेश्वर को ना जानकर उनके दास थे जो सोहाओ से परमेश्वर नहीं पर अब जो तुमने परमेश्वर को पहचान लिया वरन परमेश्वर ने तुमको पहचाना तो निर्बल और निकम्मी आदी शिक्षा की बातों की और क्यों फिरते हो जिनके तुम तुबारा दास होना चाहते हो तुम दिनों और महीनों और नियत समयों और वर्षों को मानते हो मैं तुम्हारे वशे में डरता हूँ कहीं ऐसा ना हो कि जो परिश्रम मैंने तुम्हारे लिय किया है विर्थ ठहरे हे भाईयों मैं तुमसे विनिती करता हूँ, तुम मेरे समान हो जाओ, क्योंकि मैं भी तुम्हारे समान हुआ, तुमने मेरा कुछ बिगाड़ा नहीं, पर तुम जानते हो, कि पहले पहल मैंने शरीर की निर्बलता के कारण तुम्हें सू समाचार सुनाया, और तुमने मेरी एक दशा को जो तुम्हारी परीक्षा का कारण थी, तुछ ना जाना, ना उस से घना की, और परमेश्वर के दूद, वरन मसीह के समान मुझे ग्रहन किया, तो वो तुम्हारा आनंद मनाना कहा गया, मैं तुम्हारा गवहा हूँ, कि यदि हो सकता, तो तुम अपनी आखें भी निकाल कर मुझे दे देते हैं, तो क्या तुम से सच बोलने के कारण, मैं तुम्हारा बैरी बन गया हूँ, वे तुम्हें मित्र बनाना तो चाहते हैं, पर भली मंसा से नहीं, वरन तुम्हें अलग करना चाहते हैं, कि तुम उन्ही को मित्र बना लो, पर ये भी कि भली बात में हर समय मित्र बनाने का यत्म किया जाए ना केवल उसी समय कि जब मैं तुम्हारे साथ रहता हूँ हे मेरे बालकों चब तक तुम में मसीह का रूप ना बन जाए तब तक मैं तुम्हारे लिए फिर जच्चा कीसी पीडाएं सहता हूँ इच्छा तो यह होती है कि अब तुम्हारे पास आकर और ही प्रकार से बोलू क्योंकि तुम्हारे विशे में मुझे संदेह है। तुम जो व्यवस्था के आधीन होना चाहते हो उसे कहो क्या तुम व्यवस्था की नहीं सुनते हैं। यह लिखा है कि इबरहीम के दो पुत्र हुए। एक दासी से और एक स्वतंत्र स्त्री से। परंतु जो दासी से हुआ, वो शारीरिक रिती से चन्वा और जो प्रतिग्या के अनुसार चन्वा इन बातों में द्रिश्टांत है। ये स्त्रिया मानू दो वाचाएं हैं, एक तो सीना पहाड की जिस से दासी उत्पन होते हैं, और वो हाजिरा है, हाजिरा मानू अरब का सीना पहाड है, और आधुनिक यरुशलेम उसके तुल्य है, क्योंकि वो अपने बालकों समेत दासत्वों में है, पर उपर की यरुशले में स्वतंत्र हैं, और वो हमारी माता है, क्योंकि लिखा है कि, हे बांच, तू जो नहीं जनती आनंद कर, तू जिसको पीडाएं नहीं उठती, कला खोल कर, जै जै कार कर, क्योंकि त्यागी हुई की संतान, सुहागिन की संतान से भी अधिक हैं, हे भाईयों, हम इस हाक की कारी नाई प्रतिज्या की संतान हैं, और जैसा उस समय शरीर के अनुसार जनमा हुआ, आत्मा के अनुसार जनमे हुए को सताता था, वैसा ही अभी होता है, परन्थु पवित्र-शास्त्र क्या कहता है, दासी और उसके पुत्र को निकाल दे, क्योंकि दासी का पुत्र, साथ उत्तराधिकारी नहीं होगा। इसलिए हे भाईयों हम दासी के नहीं, परंतु स्वतंत्र इस्त्री की संतान है।